Hello students, how are you? Welcome to the Hindi class. सभी बच्चे अपनी hindi भाषा माधुरी की पुस्तक निकालकर बैठ जाएं और ध्यानपूर्वक आज का सेशन अटेंड करें। बच्चों, हमने अपनी पिछली कक्षा में स्वर और व्यंजन करने सीखे थे और उनका उच्चारण करना भी सीखा था। आज की कक्षा में हम Bina Matrao wale शब्दों के बारे में जानेंगे। तो सभी बच्चे अपनी बुक का पेज नंबर सात, पार्ट नंबर एक, Bina Matrao wale शब्द निकाल लीजिए। बच्चों, स्वर और व्यंजनों की सहायता से हम दो, तीन और चार वर्णों को जोड़कर शब्द बनाने सीखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं रीडिंग। चित्र देखकर समझिए और पढ़िए। बच्चों, पहला चित्र देखिए। यह चित्र एक रथ का है। तो आइए शब्द पढ़ते हैं। र थ रथ। रथ means chariot. C H A R I O T chariot. अगला चित्र बस का है। ब स bus. Bus means bus. B U S bus. अगला कलम। क ल म कलम। कलम means pen. P E N pen. अगला शब्द म ग र मगर। मगर means crocodile. C R O C O D I L E crocodile. अगला थर्मस। थ र म स thermos. Thermos means flask. F L A S K flask. अगला स र क स circus. Circus means circus. C I R C U S circus. तो बच्चों, आपने भी अपनी बुक पर इसी तरह english मीनिंग भी लिखने हैं। आइए बच्चों, अब कुछ अन्य Bina Matrao wale शब्द पढ़ते हैं। Bina Matrao वाले कुछ और शब्द पढ़िए। पहला शब्द क ब कब। कब means when. W H E N when. ज ब जब। र ब रब। रब means God. G O D God. सब स ब सब।
तब, तब तब। जल जल जल। जल means water W A T E R water. हल हल हल। हल means plough P L O U G H. छल छल। छल means cheating C H E A T I N G cheating. नल नल नल। नल means tap T A P tap. कल कल। बच्चों, ये थे दो वर्णों के जोड़ वाले शब्द। अब हम पढ़ते हैं तीन वर्णों के जोड़ वाले शब्द। अटक अटक, चटक चटक चटक, मटक मटक मटक, भटक भटक, लटक लटक। अगली लाइन देखिए। गरम गरम। गरम means hot H O T hot. शरम शरम, परम परम, चरम चरम, नरम नरम। नरम means soft S O F T soft. अब हम चार वर्णों के जोड़ वाले शब्द पढ़ने सीखेंगे। हल हल, चल चल, हलचल। दमकल, द म दम, कल कल। दमकल means fire engine F I R E fire E N G I N E engine. पर पर, वल वल, परवल। मख मख, मल मल, मखमल। कट कट, हल हल। कटहल means jackfruit J A C K jack F R U I T fruit. बच बच पन पन, बचपन means childhood C H I L D child H double O D hood. प च पच प न पन, पचपन। ग र द न गर्दन, गर्दन means neck N E C K neck. अच अच क न कन, अचकन means long coat L O N G long C O A T coat long coat. बरतन, बर्तन means utensil U T E N S I L utensil. बच्चों, आज की कक्षा में हमने पेज नंबर सात की english मीनिंग और रीडिंग करनी सीखी। अब आपने इस पेज की अच्छे तरह से रीडिंग करनी है और दो, तीन और चार शब्दों को पढ़ना सीखना है। हम अगली कक्षा में पेज नंबर आठ की रीडिंग करेंगे। Till then have a nice day.